Get cover.
I've got an itch I can't scratch,
तो और मेरे भाई लोग क्या हाल चाल है यार। तो आज हम लोग खेल रहे थे gamexpro के साथ और आज का गेम प्ले कुछ खास होने वाला है, क्योंकि आज के गेम प्ले में मैं तुमको एक बहुत ही पुरानी बहुत ही पुरानी लेकिन हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक बताने वाला हूँ, जिससे आपके अंदर चाहे जीरो स्किल्स हो, समझ रहे हो ना, जीरो स्किल्स हो, लेकिन आप आठ आठ नौ नौ केडी वाले बंदों को आराम से मार सकते हो, पता है। और किस्मत अच्छी रही तो चिकन्स पे चिकन्स भी निकलेंगे। बहुत इजी स्ट्रेटजी है, लेकिन बस एक ही इसके साथ इशू है कि आपके सामने यानी आपके गेम में कोई ना कोई कंटेंट क्रिएटर होना चाहिए। मतलब कोई यूट्यूबर हो गया या कोई लाइव स्ट्रीमर हो गया जो किसी और प्लेटफॉर्म पे स्ट्रीम करता है या वीडियो डालता है। मतलब सिर्फ यूट्यूब ही नहीं है जहाँ पर कंटेंट डलता है, फेसबुक है, लोको है और रियो है, पता नहीं कौन कौन से बहुत सारी जगह हैं। वेल, मैं यहाँ किसी का प्रचार करने नहीं आया, मैं बस बता रहा हूँ आपको। तो देखो, वो टिप टिप कहूँ, ट्रिक कहूँ, कुछ भी कहूँ, वो मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर बाद। लेकिन उससे पहले यहाँ पर हमारे साथ उतरी थी कि स्क्वाड, जिसको मैंने और लेजिट ने भर दिया। दो बंदे मैं ऑलरेडी मार चुका था, लेजिट ने भी शायद एक को मार दिया था, I don't know, किसी को तो उसने मारा था। और तभी इस वाली खिड़की से मेरे को एक बंदा दिखाई दिया जो कि भाग रहा था। तो भैया मैंने इनको आराम से खत्म कर दिया। उसके बाद गया लेजिट की हेल्प करने। अब मुझे नहीं पता कि कब मैं अपनी गन चेंज कर दूंगा, मतलब उस टाइम मेरे को नहीं पता था मैंने गन क्यों चेंज करी, मेरे को लग रहा था मेरे हाथ में बाइजन है। वेल, जो भी हो, एम सिक्सटीन से भी, भी उस बंदे को मैंने बहुत ही आराम से मार दिया। ये पूरी स्क्वाड वाइप हो चुकी थी, लेकिन मेरे को पता था कि रोजॉक की तरफ काफ़ी देर से फायर हो रहा था, वहां पर हमको बंदे मिल सकते हैं।
अरे क्या शॉट मेरा डैमेज।
तो मैंने लेजिट को सीधा बताया कि अब हमको बंदे मिलेंगे रोजॉक में, और हम सीधा वहीं पहुंच गए और सामने लड़ाई भी हो रही थी।
मार।
अब मुझे नहीं पता ये बॉट था या बंदा, मुझे लगा तो, तो ये बॉट है, बट ये कवर में गया नॉक होने के बाद, तो मैं कंफ्यूज हो गया इधर। तो यहाँ पर चेक करने का एक ही तरीका था कि हम वहाँ जाएं और देखें वो बॉट है या बंदा।
फायर कहाँ से हुआ था, मार्क करेगा?
अगर बॉट होगा तो खुद ही मर जाएगा, और अगर बंदा होगा तो उसका कोई ना कोई टीममेट उसे रिवाइव दे रहा होगा।
Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me?
अब देखो, मेरे से पहले लेजिट पहुंच चुका था, तो मेरे को पता था मेरे को किल्स मिलने वाले हैं नहीं। तभी उसने मेरा एक किल कंफर्म करा और फिर हमको पता चला कि जो बंदे यहाँ पर थे वो और आगे जा चुके हैं। अब तुमको यहाँ पर फायरिंग का साउंड आया होगा, नहीं आया तो मैप पे देख लो, यहाँ पर फायर हुआ था और फायरिंग साउंड से हम समझ गए थे कि लड़ाई ओपन में हो रही है। तो मैं सीधा वहीं पहुंचा, मेरे को दो बंदे स्पॉट हुए, एक कवर में चला गया लेकिन दूसरा फंस गया।
फायर मत करना, मैं ओपन में हूँ अभी। अगर हो सके तो क्लोज आने दे।
अब इसको तो मैंने भजा दिया, लेकिन इसका साथी वहीं पर प्रोन था, बस वहां पर हल्का सा रिच था तो वो मेरे को दिख नहीं रहा था। फिर उसने मेरे ऊपर डी पी चलाई।
घर पे है ना?
मैं जानता था उस जगह पर मैं डी पी से नहीं बच सकता क्योंकि वो एकदम ओपन था, तो मैंने वेब शूटर का यूज़ करके अपने आप को नीचे की तरफ ढकेल दिया, जिससे मैं रिच पे आ गया और मैं बच गया। अब लेजिट ने वहां पर मेरी किल कंफर्म कर दी।
हमारा तो है बोला तो नहीं पता।
मेरे को लगा था उसने बंदे को मार दिया, लेकिन नहीं यार, वो जिंदा था।
देखता तुम्हारा।
अब मारा वो। अब यहाँ पर लेजिट नॉक हो गया था और मैंने उसको नॉक कर दिया था जिसने लेजिट को Knock करा था।
मैं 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 गुरुजी। I don't know, I don't know.
तो यहाँ पर मैंने फिनिश कर दिया और लेजिट को आराम से बचा लिया।
बस वो आएगा मेरे आगे स्मोक कर दे, मेरे आगे कर दे ताकि आए।
अब देखो उसके बाद हम लोग आए पोचिंकी, क्योंकि भैया आप यहाँ पर हम आए थे असल में टोकन यूज़ करने। टोकन बोलो, सिक्के बोलो, जो भी आपको बोलना हो बोलो, क्योंकि मेरे को चाहिए थी ए डब्ल्यू डब्ल्यू एम। लेकिन यहाँ पर बंदे ऑलरेडी छत पे चढ़ के बैठे हुए थे यार।
हम्म।
अब भाई मैंने उसको गंदा बजा रखा था। अबे हर छत पे बंदे हैं। वेल, इसको मैंने नॉक कर दिया, लेजिट ने एक बंदे को नॉक कर दिया था।
क्या है, स्क्वाड है ना?
तो इसका सीधा सा मतलब था कि यहाँ पर एक ही बंदा बच रहा है जो कि पीछे वाले घर की छत पे था।
हाँ ऊपर वाले घर ऊपर वाले घर।
अब जैसे ही हम लोग यहाँ पर आए, वो कूदने फांदने लगा। वो भाग के इस छत पे आया। अब मैं इस छत पे चढ़ने वाला था कि मेरे को उसका फुटस्टेप आया, मैं समझ गया वो कूदेगा।
Wait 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 guruji wait.
ओ भाई इसको भी मैंने फिनिश कर दिया और इसका जो साथी ऊपर छत पे मैंने सबसे पहले नॉक करा था ना, और वो तो अपने आप ही ब्लीड आउट हो गया।
क्या हो रहा है? पिंग है, बता रहा हूँ मैं, कोचिंग की पत्थर से पानी नहीं है।
उसके बाद मैं यहाँ पर आया था मतलब ए डब्ल्यू एम निकालने, तभी मेरे को वेब शूटर्स की आवाज़ आई।
आ रहा हूँ
कोई बंदा थ्री स्टोरी पे चढ़ गया था, लेकिन मेरे को एक बात एग्जैक्टली नहीं पता थी कि वो थ्री स्टोरी में है कि नहीं। मैं बस गेस कर रहा था कि वेब शूटर चलाया तो वो थ्री स्टोरी पे होगा। तो मैं स्क्वाड हाउस पे आया क्योंकि यहाँ से आप आराम से चेक कर सकते हो थ्री स्टोरी। अब मैं दरवाजे पे चढ़ा लेकिन मैं नीचे गिर गया। फिर मैंने सोचा मैं ये क्यों यूज़ कर रहा हूँ, वेब शूटर निकालो ना। अब आराम से मैं यहाँ पर आया, ये बंदा लेजिट को देख रहा था, प्रोन हो गया था उसे मारने के लिए, लेकिन उससे पहले मैंने उसको ठोक दिया
यार, ऊपर नहीं चढ़ पा रहा यार। हाँ दे।
और फिर फिनिश भी कर दिया।
कौन सी थ्री?
अब यहाँ पर मेरे को लग रहा था शायद इसका कोई साथी नहीं होगा, लेकिन तभी फायरिंग शुरू हो गई स्क्वाड हाउस की तरफ से।
वो दे, वो उतर उतर।
अब तभी आसमान से एक बंदा और उतरा, तो मैं समझ गया यहाँ पर रिकॉल रिकॉल हो रहा है और वहां पर काफी सारे बंदे हैं, तो हमको वहां पर किल्स मिल सकते हैं।
ओ इधर पहचाना कैसे इसने मुझे?
अब देखो यहाँ पर मैंने दोनों को नॉक कर दिया था। नॉक क्या करा था, दोनों खत्म हो चुके थे, लेकिन मेरे को पता था कि जिस बंदे को मैंने पहले मारा था ए डब्ल्यू एम से वो लाल वाले घर में देख रहा था। और ये बात मैंने लेजिट को बता दी कि यहाँ पर और बंदे हो सकते हैं, लाल वाले घर की छत पर नजर रखना, वहां पर कोई ना कोई तो है। अब इस पॉइंट तक ना ही हमारे ऊपर कोई पीक आया, ना ही फायर, ना ही मेरे को कोई बंदा दिखाई दिया। तो यहाँ पर मेरे मन में डाउट आ गया कि यहाँ कोई है भी कि नहीं। अब अभी तक कोई फायर नहीं आया तो मैं समझ गया कि मैं गलत था। तो यहाँ पर मैं छत पे चढ़ा इस घर की, कोई साउंड नहीं, लेकिन तभी मेरे को मार का है मैप के ऊपर। तो मैंने लेट से बोला अंदर बंदे।
ओ अरे नाइस एक बार, हाँ आराम से आराम से। आजा इधर है, ये
अब देखो यहाँ पर तुम बस फ्लेयर गिनो। हुआ ये कि मैंने लेजिट को रिवाइव दिया, फिर मैं डब्बा लूटने गया तो देखो उसके पास एक फ्लेयर है जो कि मैंने लेजिट को बोल दिया और उसने फ्लेयर को उठा लिया। अब यहाँ से हम लोग फौरन निकले क्योंकि देखो हमको एक फ्लेयर नजर आई थी, एक चर्च के पास से फ्लेयर चली थी लेकिन वो दूर थी, और एक और फ्लेयर ये चली थी जो हमारे करीब थी थोड़ी सी, तो हम इसी फ्लेयर पे जाने लगे।
चर्च में चलते, चर्च के पीछे। हाँ यही वाला चर्च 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 जो चर्च
अब तक टोटल तीन फ्लेयर हो चुकी थी, लेकिन तभी पोचिंकी से एक और फ्लेयर चली। भाई ये स्क्वाड कहाँ थी इतनी देर, मतलब इतनी सी देर में चार चार फ्लेयर चल चुकी थी।
ओए चल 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 यहीं चलते बंदे।
वेल, जो भी हो, अब ये स्क्वाड यहाँ पर आई गई थी तो इनको हमें ठोकना था, लेकिन मेरे को उतरते ही पता नहीं क्यों थोड़ा सा डैमेज हो गया, तो मैं बूस्टर लेने लगा और इतनी देर काफ़ी थी लेजिट के लिए सारे किल उठाने के लिए। अब मैं आगे जा ही रहा था कि मेरे को साइड से फुटस्टेप आ गए, तो मैंने वॉली यहीं पे की। अब मैंने लेजिट को कॉल दी थी कि एक बंदा बाहर है वॉल के पास, तो हम दोनों भाई मतलब कूद पड़े उस बंदे के ऊपर। अब यहाँ पर ये भी खत्म हो गया और इनका फ्लेयर हमने लूटा भी नहीं क्योंकि हमको बाकी फ्लेयर लूटने जाना था।
हाँ कुछ नहीं रहे।
अब प्रॉब्लम ये थी कि जिस फ्लेयर पे हम पहले जा रहे थे ना, उनको बी आर डी एम मिली थी यार, उन्होंने जोन के बाहर ही चला दी थी, वो देखो ऊपर जा रही है। तो यहाँ पर उसके रास्ते से हमने गेस कराया कि वो जाएगा अपार्टमेंट, तो हम वहीं गए।
हाँ
अब इस पॉइंट पे मेरे सोलह किल थे और लेजिट के भी तेरह किल हो चुके थे। तो मतलब भाई हम लोग कतई गंदा मार रहे थे किसी को भी जो मिल रहा था हमारे सामने। अब देखो यहाँ पर काफ़ी क्राइम सीन बना हुआ था, मतलब काफ़ी सारी गाड़ियाँ खड़ी हुई थी, एयर ड्रॉप भी पड़ा था, और तभी हमारे सामने से हुआ फायर और हम समझ गए बंदे कहाँ हैं। और बस यहीं पर तुम देखने वाले हो कि अगर आपके पास जीरो स्किल्स हो तो CHICKEN DINNER कैसे निकालते हैं।
हम्म
बस देखते जाओ, बहुत ही काम की चीज़ है ये।
हाँ ये सामने इसी घरों में, घरों में। हाँ हाँ ये देखिए, यही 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 रूम में।
अब देखो ऊपर छत पे मेरे को एक बंदा लेटा दिख गया, लेजिट को भी दिख गया, बस उसे ये नहीं पता था कि हमने उसको देख लिया है।
हाँ उसको पता नहीं, उसको पता नहीं कि मेरे को देख लिया।
अब यहाँ पर मेरा प्लान था कि मैं इस कंटेनर के ऊपर चढ़ूंगा और उस बंदे को ए डब्ल्यू एम से मार दूंगा, लेकिन तभी यहाँ पर एक गाड़ी आ गई जिसके लिए हम रेडी नहीं थे। तो यहाँ पर मैं अंदर कूदा, मैं इस छत पे चढ़ा, मैंने ऊपर छत वाले बंदे को नॉक करा, लेजिट ने एक नॉक करा, लेकिन तभी लेजिट नॉक हो गया।
गुरुजी मेरे पे आ, मेरे पे आ।
अबे यार मेरा सिक्स एक्स थ्री एक्स पे सेट नहीं था यहाँ पर और रिकॉल हक दिया मैंने। वह लेजिट नॉक हो गया था।
एक स्पाइडर कैम यूज करना मार।
अब मैं उसे रिवाइव देना चाहता था, बट प्रॉब्लम ये थी कि जो स्क्वाड अभी भी यहाँ पर आई थी ना भाई, वो नीचे ही घूम रही थी।
एक इस घर में भी है। हाँ इस घर में भी एक बंदा छत पे गया।
तो मैंने इसको नॉक कर दिया, लेकिन ये किसी से लड़ रहा था।
पीछे से आना, मेरे को हेल्थ कम है, जल्दी जा रही है, आना पड़ेगा।
अब मैंने इसे फिनिश करने की कोशिश करी, बट I think ये किल मेरी चोरी हो जाएगी। अब उसके बाद यहाँ पर मैं लेजिट को बचाने जा रहा था, मैं नीचे से जा नहीं सकता था तो मैं ऊपर से गया और तभी वो बंदा गाड़ी लेके भागने लगा।
अभी जल्दी आ जा,
अब मैंने इसको मार तो दिया, लेकिन लेजिट भी फिनिश हो गया। जिस बंदे को मैंने ए डब्ल्यू एम से नॉक करा था वो इसी का टीममेट था, इसी वजह से मैं जा नहीं रहा था यार। अब मैंने सोचा लेजिट को रिकॉल कर लेता हूँ, लेकिन यार रिकॉल का भी टाइम खत्म हो गया।
ये रिकॉल नहीं होगा।
मतलब अगर थोड़ी देर पहले लेजिट मरा होता ना तो मैं आराम से इसे रिकॉल कर लेता, लेकिन अब मेरे को अकेले ही खेलना पड़ेगा और सामने भाई गंदी लड़ाई हो रही थी। अब यहाँ पर मेरे को एक बंदा दिखा
तो नहीं थे, मैं कह रहा था तेरे को।
जिसको मैंने नॉक कर दिया। अब ये उन्हीं में से था जिनके पास जीरो स्किल्स है, मतलब यही आपको सिखाएंगे कि जब जीरो स्किल हो तो चिकन कैसे निकालते हैं। एक बंदा यहाँ जोन से मर गया I think. Well अब मैं यहाँ पर आया था, अब मेरे सामने पूरी स्क्वाड थी, पता है पूरी स्क्वाड जिनके पास बहुत अच्छी लूट थी, लेकिन इनकी फट गई क्योंकि इन्होंने नाम पढ़ लिया था मेरा जब मैंने इनके टीममेट को नॉक करा था। तो ये बी आर डी एम लेके भाग गए पीछे। अब यहाँ पर मैं बी आर डी एम इनकी फोड़ना चाह रहा था, लेकिन तुमको पता है एक आदमी बी आर डी एम आसानी से नहीं फोड़ सकता, बहुत टाइम लगता है। लेकिन मैंने इनकी बी आर डी एम की बैंड बजा दी और तभी मेरे ऊपर स्नाइपर चली कहीं से। अब यार मेरे को वो स्नाइपर दिख नहीं रहा था तो मैंने हील लगाई, लेकिन तभी मेरे को पत्थर चमकता हुआ दिखाई दिया। मैंने उधर पीक लिया और खत्म कर दिया। भाई स्नाइपर को मारने का मजा ही कुछ और है। अब देखो यहाँ एक स्क्वाड बच रही थी पूरी चार बंदों की, मैं अकेला था, बट उनको पता था कि वो चार मिल के भी मेरे को मार नहीं पाएंगे। तो ऐसे में जब आपके पास जीरो स्किल्स हो, आपको पता हो कि आप नहीं मार पाओगे सामने वाले को चारों मिल के भी, तो आप ये करो, आप उछलो। अब देखो यहाँ पर दो बंदे उछल रहे थे तो मैं भी उछलने लगा। ये गेम का एंड फेज था और यहाँ पर अब मेरे को बैन नहीं लग सकता था, लेकिन तभी इनका तीसरा बंदा देखो खड़ा हुआ, उसने मेरे ऊपर रेडियस लिया। मैंने चेक करने के लिए देखा, दो बंदे फायर कर रहे थे मेरे ऊपर। वैसे जिसने मेरे को मारा है उसकी भी गलती नहीं है, क्योंकि जब उसकी ए डब्ल्यू एम का फटका पड़ा था तभी समझ गया था कि मैं उसकी बस का नहीं हूँ।